करनाटक सरकार ने खत्म किया मुस्लिम आरक्षन तो भड़का वक बोर्ड करनाटक में वही दूसरी तरफ कॉंग्रिस ने खेला मुस्लिम कार्ड सत्ना में आने के बाद चार प्रतीशत आरक्षन बहाल करने का किया बादा ऐसे में पूरा माजरा क्या है क्यों वक बोर्ड भड़क गया है तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस सत्ता में आने के बाद करनाटक की बीजेपी सरकार ने नौकरियों और सिक्षा में मुस्लिमों को मिलने वाली चार फीजदी आरक्षन को खट्म कर दिया है इस फैसले पर शनिवार यानि 25 मार्च को वकबोर्ड ने जम कर नाराजगी जताई वकबोर्ड के आरक्षन को दो आपको बता दें की टू जमें वोटों के धूर्वी करन की एक कोशिश है वकबोर्ड के एक सदस्य ने कहा कि हमें बीजेपी सरकार से कोई उमीद नहीं है हम चार फीजदी आरक्षन को टू भी कैटेगरी के तहत वापस करने की मांग कर रहे हैं उन्हेंने कहा कि वो इससे फैसले के जरिए वोटों का धूर्वी करन करना चाहते हैं हमें अन्य जातियों को मिलने वाले आरक्षन पर कोई आपती नहीं है मुसल्मानों के साथ जो हुआ है हम उससे दुखी है करनाटक विदान सभाश चुनाव 2023 से पहले पसवराज बोमई सरकार ने 24 मार्च को सरकारी नोकरियों और सिक्षा म के लिए चार फीजदी आरक्षन खत्म करने का फैसला लिया फैसले के बाद अब मिस्लमानों को आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग इडाबलू एस में शामिल किया गया है वहीं बोमई सरकार ने इस चार फीजदी आरक्षन को वोक्का लिंगा और लिंग्यात समुदाय में जो है बाट दिया है वक बोर्ड के सदस्य ने कहा कि टू बी कैटेगरी के तहत या रक्षन सीधे तोर पर हमारे यानि मुस्लिमों के लिए ही होता है हमें ब्राम्मन वैश जैन जैसे मजबूत समुदायों के साथ प्रतिस्परदा करनी होगी हमें अपना रक्षन वापस च उत्रेगा और विधान सभा की इमारत के सामने समुद्ध को उठाएगा करना टक विधान सभाचुनाव से पहले सरकार ने फैसले के जरिये वक का लिंगा और लिंग्यात समुदाय को मिलने वाला अरक्षन कोटा बढ़ा दिया है वो का लिंग लिंगा का कोटा अब 4 से मुस्लिम समुदाय को अब गरीब स्वर्ण वाले EWS के 10 फिजदी वाले कोटे में शामिल कर दिया है वहीं दूसी दर्व सरकार ने मुसल्मानों को 10 प्रतिशत आर्थिक रूप से कमजोर्ग वर्ग EWS की सूची में स्थात्रित कर दिया कंदाटक प्रदेश कॉंग्रेस कमि बलकि यह अलप संख्यकों का अधिकार है उन्होंने कहा मैं नहीं चाहता हूं कि इसके हिस्से के चार प्रतिशत का अरेक्षन किसी अन्य समुदाय को मिले यह अलप संख्यक लोग हमारे भाई बहन है संपून वोका लिंगा और विर्शयव लिंग्द्यात इस प्रस्ताव क को अस्विकार कर रही है उन्होंने विश्वास जताया कि अगले 45 दिनों में कॉंग्रेस पार्टी सत्ता में आएगी साथ है उन्होंने कहा कि हम यह खत्म कर देंगे और कहा कि मुसल्मानों को विसी सुची से हटाने का कोई अधिकार नहीं है बोमाई सरकार पर भवनात्मक मुद्दो को उच्छाले की कोशिश करने का रोप लगाते हुए शिपकुमार ने कहा कि पार्टी अध्यक्ष के रूप में वह घोशना करना चाहते हैं कि कॉंगरेस के सत्ता में आने की स्थिती में मंत्री मंडल की पहली बैटक में कोठा बहाल करने का फैसला करेगी वह इ लेकिन कॉंग्रेस ने वोटों की राजनीती के लिए अलप संख्यकों को आरक्षन दिया अमिश्या ने कहा कि अलप संख्यकों को मिला अरक्षन समिधान के अनुसार नहीं था समिदान में यह प्रावधान कहीं नहीं है कि धर्ण के आधार पर आरक्षण मिले लेकिन कॉंग्रेस के तुष्टी करन की राजनीती के चलते अरप संख्यकों को आरक्षण का लाब दिया गया भाजपा ने वोका लिंगा और लिंग्यात समुदाय को आरक्षण दिया वहाई करनाटक से आरक्षण खत्व करने को लेकर AIMI AMI and All India मजलिसे एतिहादुल मुस्लिमिन ने ब्रमुक असदुद्दीन ओवेसी ने करनाटक की बीजबी सरकार पो जुमकर हमला बोला उन्होंने कहा कि करनाटक सरकार दे सिक्षण नौक्रियों में गरीब मुस्लमानों के लिए रक्षण हटा दिया है या नरेंद्र मोदी की मुस्लिमों तक पहुच बढ़ाने और पसमानदा मुसलमानों के लिए प्यार है चाहे वह हिजाब हो या रक्षण मुसल्मानों की सिक्षा, रोईजगार और प्रगती टार्गेट पर है इसी तरह वकबोर्ड ने भी सरकार के फैसले पर नाराजगी जता है वकबोर्ड ने भी आरोप लगा है कि बसवराज बोमई की सरकार ने यह कदब वोटों के धूर्वी करण को ध्यान में रखते हुए उठा है बता दे कि करनातक में विधाज सभाद चुनाव से ठीक पहले वीजैपी की सरकार ने ये बड़ा दाव खेला है मुख्या मंतरी बसवराज बोमई के नर्तित वाली सरकार ने मुसल्मानों के लिए वंटेद चार प्रतिश्वत आरक्षण को खत्म कर दिया है इसके साथ ही राज में आरक्षण कोते में बड़े बदाव किये गये है अब SC को 17 प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा लिंगियात वोका लिंगा समुदाय के लिए आरक्षण में बढ़ोतरी की गई है शुक्रवार को ही क्याविनेट बैठक में बोमई सरकार के आरक्षण कोटा 50 प्रतिशत से बढ़ा कर 56 प्रतिशत तक अब कर दिया तो इस पश्चत तोर पर आप देख रहे हैं कि एक तरफ जो है आरक्षण को करनाचर की बीज़पी सरकार खत्म कर रही है तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस इसे लेकर बड़े दावे कर रही और कह रही है कि अब वो भी सत्ता में आईगी यहां तक उन्होंने यह अलान कर दिया है कि अगर कॉंग्रेस सत्ता में आती है तो फिर यह चार प्रतिशत इनका अरक्षण मुसल्मारों का घटाया गया है इसे वापर से कॉंग्रेस की सरकार उने देदेगी तो यानि आब था कि कॉंग्रेस धुर्वी करन और तुष्टी करन के राजनीती करती है उन्होंने बताया कि प्रावधान ऐसा बिल्कुल भी नहीं था कि किसी के धर्म के अधार पर किसी को आरक्षण दिया जाए यह प्रावधान ऐसा नहीं था लेकिन कॉंग्रेस ने अपनी राजनीती के लिए तुष्टी करन की राजनीती के लिए इसे इस तरीके से इस्तमाल किया जो की गलत है अब ऐसे में आप देख सकते हैं कि सरकार के फैसले को लेकर जहां एक तरफ कोंगलेस इसे लेकर विरोध कर रही है तो वकबोर्ड भी कह रही है कि गवर्णर के पास जाकर ग्याप करनातक की जंग कौन जीता है क्योंकि करनातक में आने वाले समय में विधान सभाद चुनाओं होने वाले और ऐसे में बीजेपी का ये बड़ा दाओ बीजेपी के लिए किस तरीके से फायदे मन्द साबित होता है और कॉंग्रेस इसमें जिस तरीके से पेज़ फासानी का कर रही है क्या कॉंग्रेस इसमें सफ़ल हो पाती है कि नहीं याने वाले करनातक का विधान समय के साथ और इसके रिजल्ट के साथ जो है फिलाल के लिए हमने आपको यह पूरा मामला बड़े बस्तार से बिताय कि पूरा मामला क्या है कि सारीके से जहां पर बीजेपी कोंगेस वापसी करेगी अवैसे में आने वाले समय के साथ पता चलेगा कि कौन सत्ता में वापसी करता है या फिपर अपना जो आप कह सकते हैं कि सत्ता में जो है से दोहराती ही है फिलाल के लिए पूरे मालने पर आपकी जो लाए हो हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर साजा करें थन्यवाद